हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू एक्स्प्रेस टड़ी आज हम करिंग एक्साइज 5.3 का कोशन नमबर 50 एक कॉंट्रेक्ट अन कंस्ट्रक्शन जॉब स्पेसिफाई एक प्लेंटी फॉर डिले ओफ एक कॉंपलिशन ब्यूंड एक सर्टेंड डेट एस फोलो देखो हमने एक काम करना है कुछ डे में करना है अगर हम वो काम पर्टिकुलर डे में नहीं करते हम एक दिन लेट किया तो हमारे पस कितनी प्लेंटी लग जाएगी 200 की अगर हमने दो दिन किया, तो कितने लग जाएगी 250, अगर तीन दिन किया, तो कितने लग जाएगी 300, जैसे जैसे डे बढ़ रहे हैं, तो पैसे कितने बढ़ रहे हैं, 50 रुपीज, पीछले वाले दिन के मताबिक अगले दिन, 50 रुपीज बढ़ जाएंगे, कितने दिन अगर वो 30 ले क्या करता है, डिले कर देता है काम को, 30 लेट कर देता है काम को, तो उसे कितने पैसे पे करने पड़ेंगे, यह आपका कोशन था, हमने एक करना था नहीं किया, तो बोला कि एक दिन के लिए कितने लग जाएंगे 200, दोसरे दिन के लिए 250, तीसरे के लिए 300, ऐसे ऐसे हमारे पस बढ़ता चला जाएगा, तो हमने कितने देका निकाना है, 30 देका, देखें सुशन स्टार्ट करते हैं इसका, एक कितने आपके पास, सबसे पहले आप सीरीज लिखिए, यहाँ पर आप सीरीज लिखरो, सबसे इजी रहे हैं, सीरीज लिखो, 200, सीरीज इज, 200, 250, नेक्स दे, 300, ऐसे आपके पास चल रहा है, तो लिखिए, here, A equal to 200, D कितना होगा आपके पास, 50, number of day कितने हैं, आपके पास, 30, इनका common difference निकाल के दिख लो, यहाँ ऐसे ही पलचल की हर बार कितना English हो रहा है, 50, 50, clear, तो हम क्या निकालेगा, हमने टोटल कितने दिनका वर डिले किया, 30 डे, आपके पास, अगर टोटल की बात होती है, कि 30 डे में कितना पे करेगा, तो क्या बात हो रही है, सम की, क्या बात हो रही है, आपर सम की, तो SL का formula लगाए, n by 2, 2A, plus n minus 1, multiply me, D, n by 2, 30 by 2, 2A, A की बेली कितनी है, आपके पास, 200, n minus 1, कितना आएगा, 29, D कितना आएगा, आपके पास, 15, कटिन कीजिए, कितना आपके पास, 15, 15, multiply, 400, plus, प्लस, देखी, 15, 400, plus 29, प्लस 29, को 50 से किया, कितना आएगा, 40, 15, add कीजिए, इनको, 400 को add कीजिए, 400, 0, 5, 8, 1, multiply कीजिए, कितना आएगा, 27750, दुबारा रिपीट करते हैं कोशिन को, आपके पास, ये बोला गया, कि एक काम complete करना है, आपने, अगर आप उस काम को, एक दिन लेट करते हैं, तो आपको 200, पे करना पड़ेगा, अगर दो दिन लेट करते हो, तो आपको 250, और अगर थर्ड दे, तो 350, हर दिन अगर लेट करोगे, अगर फोर डेट करते हो, तो कितना हो जाएगा, 350, अगर फाइब डे लेट होता, तो हमारे पास कितना हो जाएगा, 400, जैसे जैसे डे बढ़ रहे हैं, तो पैसे भी वैसे वैसे बढ़ रहे हैं, और कितने बढ़ रहे हैं हर बाल, 50 रुपीस बढ़ रहे हैं, तो ए कितना होगे हैं, हमारे पास 200, हमने ऐसे एपी बना ली, डी कितना होगे हैं, 50, एन कितना था, नमबर ओफ डे से पता चलता है, N number of terms लिखते थे, यहाँ पर A की बात होगी, तो number of base, S N कैसे पास चला, S N जब भी total बात होगी, हमने कितने दिन का निकालना है, 30 दे का, तो वो क्या करके निकालते हैं, sum करके, S N equal to N by 2A, 2A plus N minus 1, multiply D, N की value put ही, A की value रखी, N minus 1, कितना हुगा, 29, multiply 50, sort किया, calculation किया, आपके पास answer आगया, 27750, यह था question number 15,